हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? तो आज की रीडिंग में हम देखने वाले हैं कि आप और वो अभी इस वक्त क्या सोच रहे हैं, ठीक है? तो दोनों की थिंकिंग हम आज की इस रीडिंग में देखने वाले हैं और candle wax reading करेंगे हम। आज एक भी candle wax नहीं मिली है आपको, तो आज की रीडिंग जो है हम candle wax reading करेंगे, ठीक है? सो याद रखिए कि जनरल रीडिंग है, हर एक चीज़ resonate ना करेगी, ठीक है? और resonate करती है तो, तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है? सो वैसे ही लेना है आपको। और देखते हैं, चलिए देखते हैं, स्टार्ट करते हैं कि आपके जो पर्सन हैं, ठीक है ना, आपके जो पर्सन हैं वो क्या सोच रहे हैं अभी इस वक्त आपके बारे में और आप क्या सोच रहे हो। तो दोनों की एनर्जी को जो है ना हम निकालेंगे यहाँ पे इस रीडिंग में, ठीक है? तो कैंडल का हम इस्तेमाल करेंगे, देखते हैं। चलिए आप अपने पर्सन को आपको याद करना है। और साथ ही बता दूँ कि जिनको भी मुझसे personal reading लेनी है, दिए गए WhatsApp नंबर पे कांटेक्ट कीजिए और ब्रेसलेट के लिए भी इसी नंबर पे कांटेक्ट करना है, कोई दूसरा नंबर नहीं है, ठीक है ना। और ये ब्रेसलेट आपको ग्रीन एवेंचर का ब्रेसलेट, ठीक है, और आपकी लव लाइफ के लिए, ठीक। तो इसके बेनिफिट्स मैंने कई वीडियो में बताए हैं, चार्ज करके आपको दिया जाएगा, ठीक है ना। ओके, चलो अब हम देखते हैं आपकी रीडिंग में। ओके, आप अपने पर्सन को याद कर लो अच्छे तरीके से, बहुत प्यार से। ओके, सो कैंडल जल गई है हमारी, चलिए अब देखते हैं। आपके पर्सन ने आपको यहाँ या तो आपको ठुकराया है, आपके फीलिंग्स, आपके इमोशंस की कोई कदर नहीं की है, या फिर आपने इनके इमोशंस, इनके फीलिंग की कोई कदर नहीं की, क्योंकि यहाँ पे दोनों की एनर्जीज में नज़र आ रहा है कि आप दोनों ने ही, ठीक है, उस टाइम जिस वक्त आप दोनों मिले या फिर बातें की कॉल पे ही आप दोनों के बीच में थोड़ी बहुत किसी बात को लेकर के मन मुटाव हुआ है और इसी की वजह से, ठीक है, इनकी फीलिंग्स, इनके इमोशंस आपने उस टाइम नहीं समझे या इन्होंने उस टाइम नहीं समझा, आपको गलत समझा। आप समझाना कुछ चाहते थे, बात कुछ और करना चाहते थे, लेकिन इस पर्सन की फीलिंग्स, इस पर्सन के इमोशंस कुछ अलग हो गई, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसा है, आपके जो पर्सन हैं, मैं देख पा रही हूँ कि वो सोच रहे हैं कि हम दोनों के बीच, ठीक है, हम दोनों के बीच क्या कुछ और जो है ना प्रॉब्लम है और कैसे इसको सॉर्ट आउट करें, ठीक। आप दोनों के बीच में जो चीज़ें हुई हैं, आई थिंक आप दोनों कहीं मिले हो किसी ऐसी जगह, आप दोनों को मिले भी काफ़ी टाइम हो चुका है या कुछ लोग अभी अभी मिले हैं, लेकिन यहाँ पे दिख रहा है कि आप लोग जिन लोगों को काफ़ी टाइम हो चुका है मिले हुए अपने पर्सन से, आ, वो जो है ना किसी ऐसी जगह पे गए हैं जहाँ पे आपसे रिलेटेड इनकी यादें हैं, ठीक है। और यहाँ से जो है ना इस पर्सन को काफ़ी ज़्यादा आपकी याद आई, काफ़ी ज़्यादा इन्होंने मिस किया है आपको। बहुत मैं देख पा रही हूँ कि इस पर्सन की फीलिंग्स थोड़ी सी जो है ना गिल्ट वाली फीलिंग्स आ रही हैं, जैसे कि इस पर्सन ने आपकी कोई बात नहीं मानी, आपका जो है ना आपने इनको ऑफ़र किया या इन्होंने आपको ऑफ़र किया, लेकिन यहाँ रिजेक्शन मिला है, ठीक। तो यहाँ ऐसा है। और आप दोनों आ, मुझे दिखता है फैमिली को लेकर के कुछ झगड़े हुए हैं आप दोनों के बीच में, फैमिली को लेकर के कोई बात हुई है आप दोनों के बीच, ऐसा दिख रहा है। उसके बारे में ये पर्सन सोचते हुए दिख रहे हैं। यहाँ ऐसा भी है कि आपके पर्सन आपको लेकर काफ़ी, मैं देख पा रही हूँ ना, जैसे कि होता है ना कि हम अपने आप को कितना भी रोकना चाहें, लेकिन क्या होता है सिचुएशन हमारे सामने कुछ ऐसी आती है कि हम रोक नहीं पाते हैं खुद को। तो यहाँ ऐसा ही दिख रहा है आपके एनर्जीज के अनुसार से आपके जो पर्सन हैं वो आपको याद करने से रोक नहीं पा रहे हैं खुद को। बहुत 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 ट्राई तो बहुत कर रहे हैं, बट यहाँ पे जो है ना ये पर्सन रोक नहीं पा रहे हैं, यहाँ दिख रहा है। आपके पर्सन कहीं हद तक, ठीक है, कहीं हद तक ये जो है ना आपको लेकर के मुझे लगता है कि अपनी फैमिली से जो है ना ये पर्सन अभी एक दो दिन पहले ही इन्होंने बातें की हैं, ठीक, लेकिन इनकी फैमिली ने जो बोला है ये इनको जो है ना पच नहीं रहा। मतलब कि ये जो जिस तरीके से इन्होंने बात किया है अपनी फैमिली से, ठीक, वो लोग एग्री नहीं कर रहे हैं आप दोनों के रिलेशनशिप के लिए, जिसकी वजह से ही आप दोनों के बीच में जो है ना यहाँ पे पहले भी बातें हुई हैं, लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है कि आपके पर्सन की फैमिली नहीं एग्री कर रही है, नहीं मान रही है, तो यहाँ पे जो है ना रिलेशनशिप थोड़ा बहुत स्टक हो रहा है। आपके पर्सन भी काफ़ी स्टक फील कर रहे हैं आपके लिए।
आप कई बार जो है ना आपने किसी हीलर से हीलिंग भी करवा ली है, आपकी मैं बात कर रही हूँ, आपने कहीं किसी हीलर से हीलिंग भी करवा रखी है लेकिन यहाँ पे हीलिंग नहीं हुई है। आपको पता है कि आपका हार्ट चक्र ब्लॉक है और आप जो है इसको बैलेंस करना चाहते हो लेकिन बैलेंस नहीं हो पा रहा है आपका। ये सोच रहे हो कि मेरे लाइफ में इतने दुख, इतनी तकलीफ़ें क्यों हो रही हैं, मुझे बार-बार ये प्रॉब्लम का सामना क्यों करना पड़ता है, मैं बार-बार जो है इसी प्रॉब्लम में क्यों फंस जाता हूँ, क्यों फंस जाती हूँ। तो यहाँ पे जो है ना आपके पर्सन और आपके बीच प्रॉब्लम नज़र आ रही है। यहाँ ऐसा है कि आप दोनों का जो कार्ड है, कार्ड कह रही हूँ, आप दोनों की एनर्जी जो है ना यहाँ पे बता रही है जैसे कि दोनों तो एक दूसरे से मिलना चाहते हो, दोनों एक दूसरे से बात करना चाहते हो, बट यहाँ क्या होता है कि बातें होती हैं स्टार्ट, ठीक है, धीरे धीरे करके स्टार्ट होती हैं किसी ना किसी बहाने, बट यहाँ पे धीरे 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 करके जो है ना यहाँ चीज़ें अलग हो रही हैं, चीज़ें जो है ना पलट रही हैं। ओके, सो uh, मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ आपकी आपकी रीडिंग कार्ड्स बताते हैं जैसे कि आपके पर्सन uh, कुछ uh, अपने दिल की बात आपसे शेयर करना चाहते हैं। हालांकि ये पर्सन अभी गुस्सा है, ठीक है, ये पर्सन अभी गुस्सा है और ये सोच रहे हैं कि हाँ आ, मैं ऐसा क्या करूँ, ठीक है, ऐसा क्या करूँ कि मैं उससे मिलूँ, मैं उससे मिलूँ भी कि नहीं मिलूँ, क्या करूँ। खुद ये पर्सन अभी डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं। और यहाँ ऐसा है कि आपके पर्सन आपको लेकर एक एक, एक बहुत ही जैसे होता ना कि पॉजेसिव होना और आपके बारे में ज़्यादा सोचना, ठीक है, यहाँ पे पॉजेसिवनेस में मुझे ज़्यादा दिखती है। आपके पर्सन आपको बहुत प्यार करते हैं, बहुत ज़्यादा, और आपसे जो है ना आपके पर्सन बात भी करना चाहते हैं। ये पर्सन सोच रहे हैं कि बातें आ, कब होंगी, बातें होती तो कुछ क्लियर होता, बातें होती तो शायद हम दोनों के बीच में जो प्रॉब्लम्स थी उसको कुछ ना कुछ हम सुधारने की कोशिश करते हैं, ठीक। यहाँ की एनर्जी ऐसी दिख रही है और यहाँ पे ये भी दिख रहा है कि आपके, आपके जो पर्सन हैं बहुत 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 स्ट्रॉन्ग फील करते हैं आपके लिए, बहुत स्ट्रॉन्ग फील।
यहाँ आपके पर्सन की एनर्जी ये भी दिख रही है कि काफ़ी जैसे होता है ना कि परेशान परेशान होना और काफ़ी स्टक सा फील करना और अपने रिलेशनशिप का फ्यूचर देखना, ये पर्सन जो है ना ये सोच रहे हैं कि फ्यूचर मतलब है या नहीं है, फाइनल क्या होगा, फ्यूचर बनेगा भी कि नहीं बनेगा, क्या होगा, ये पर्सन ये सोचते हुए नज़र आ रहे हैं आपके। आपके आपके पर्सन जो है ना आपको लेकर के बहुत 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 अच्छा फील कर रहे हैं। और यहाँ पे ऐसा है कि आप भी सोच रहे हो, मुझे लगता है कि आप सैड वाले सॉन्ग सुन रहे हो और यहाँ पे दिख रहा है कि आप रो भी रहे हो, वो सॉन्ग सुन करके जो है ना आप रो भी रहे हो और अपने पर्सन की पिक भी देख रहे हो और देख करके सोच रहे हो कि हाँ मैं आ, क्या करूँ, तुम मुझसे कब बात करोगे, आ, मेरे पास वापस आ जाओ, मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रही हूँ। इस तरह के मैसेज आ रहे हैं मेरे पास। आप अक्सर रातों में कई बार रोते भी हो, कई बार आपको सपने भी अक्सर आपके पर्सन के काफ़ी ज़्यादा आ रहे हैं। दोनों ने एक दूसरे का हाथ थामा है, उस तरीके के सपने भी आ रहे हैं आपको। एंजल नंबर भी दिख रहे हैं और आप सोच रहे हो कि हाँ ये एंजल नंबर मुझे क्यों नज़र आ रहे हैं, क्यों आखिर दिख रहे हैं मुझे। यहाँ ऐसा दिख रहा है जैसे कि आप जो है ना आप कुछ ज़्यादा ही नाइट के टाइम में आपका दिन तो जैसे तैसे कट जाता है, बट नाइट का टाइम कटना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है आपके लिए, ठीक है। नाइट का टाइम जो है ना आपके लिए बहुत ज़्यादा, आपको मैं देख पा रही हूँ कि बहुत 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 परेशान करता है आपको नाइट का टाइम। और आप जो है ना वहीं वहीं स्टक हो जाते हो कि मैं क्या करूँ, डिसीज़न नहीं ले पाते हो। रात में अक्सर क्यों नहीं सो पाते हो आप? रात में रोते हो, रोते रोते आपकी रात गुजर रही है और आप यही सोचते हो कि मैं क्यों, कब तक मैं इस तरीके से रोऊंगी और इस तरीके से मैं कब तक जो है ना उसके लिए परेशान रहूँगी, मैं भी अपनी लाइफ में आगे बढ़ जाती हूँ, मुझे भी जो है ना अपनी लाइफ में आगे बढ़ना है, मैं नहीं कर सकती अब, मुझे मुझे किसी तरीके से निकलना है, बाहर निकलना है, ठीक है।
आपके आपके जो पर्सन है बहुत बहुत मैं देख पा रही हूँ कि आपको भी अभी बहुत मिस कर रहे हैं और आप भी बहुत मिस कर रहे हो अपने पर्सन को। आई थिंक आप आप जो है उनकी फ़ोटो पे किस करके सोते हो और अपने सिरहाने रखते हो। मेरे मुझे जो मैसेज मिल रहा है यहाँ पे यही दिख रहा है। और आपके सिरहाने ही जो है ना सिर के पास, मतलब कि जिस तरह हम तकिया लगाते हैं ना, वहीं पे जो है ना आप वहाँ पे आ, जो पिक है अपने पर्सन की वो रखते हो, ठीक है। तो यहाँ की एनर्जी यही दिख रही है कि आपके जो पर्सन हैं आपको लेकर के तो यही ये सोचते दिख रहे हैं कि हाँ ठीक है, हम मिलेंगे, बात करेंगे, लेकिन लेकिन मैं फ्यूचर भी देखना चाहूँगी, तो मैं जो है ना कार्ड से फ्यूचर देखूँगी, ठीक है। सो चलो देखते हैं, पहले मैं इससे और एनर्जीज को क्लियर करती हूँ, उसके बाद से जो है ना हम फ्यूचर भी देखेंगे, फ्यूचर में आप दोनों मिल पाएंगे या नहीं मिल पाएंगे। ओके, आपके पर्सन के फीलिंग्स कहीं हद तक आपको लेकर के धीरे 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 जो है ना, होता है ना कि ख़त्म होती जाती है फीलिंग्स, तो वो मुझे नज़र आ रहा है कि धीरे धीरे करके जो है ना इस पर्सन की कहीं हद तक फीलिंग्स वो कम पड़ रही हैं और आपकी तरफ बेचैनी ज़्यादा बढ़ रही है। आपके पर्सन उतना ज़्यादा बेचैन नहीं हो रहे जितना बेचैन आप हो रहे हो। यहाँ दिखता है कि आपके पर्सन दिन में कहीं एक बार दो बार आपकी पिक्स देखते हैं, लेकिन आप जो है ना कई बार देख लेते हो। आपको कहीं ना कहीं इस पर्सन के बारे में ये भी पता है कि उसकी शादी फिक्स हो गई है या फिक्स होने वाली है, और आप उस बात को लेकर के परेशान हो। उन्होंने आपसे बोल दिया है कि आपसे शादी नहीं कर सकते वो, और आप यही है कि बार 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 बार, है ना, आप दोनों के बीच में कास्ट इश्यूज भी हो सकते हैं, धर्म भी अलग हो सकता है दोनों का, और दोनों एक दूसरे का धर्म जो है ना एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं। मतलब कि होता है ना कि हाँ आ, जो भी आपका पर्सन है वो बोलता है कि आपको मेरा धर्म एक्सेप्ट करना पड़ेगा और आप बोलते हो कि मेरा धर्म एक्सेप्ट करना पड़ेगा, तो धर्म का भी कुछ मुझे नज़र आ रहा है। आपके पर्सन अपनी फीलिंग्स को कहीं हद तक जो है ना स्मोकिंग करके, ड्रिंकिंग करके यहाँ पे दबा रहे हैं और आप यहाँ पे तड़प रहे हो, ठीक है। सो चलो इतने ही मैसेज आ रहे थे मेरे पास, अब मैं कार्ड से देखूंगी, ठीक है। कार्ड से देखते हैं कि क्या है फ्यूचर, फ्यूचर में क्या होगा। ग्रोथ, प्लीज़ गाइड कीजिए। Okay, creation, bottom of the deck perception का कार्ड है आपका। जो का, मैं कलर देख पा रही हूँ, जैसा कि हार्ट चक्रा बहुत सारे लोगों का ब्लॉक है, ठीक है, बहुत सारे लोगों का हार्ट चक्रा ब्लॉक है। आपको वर्क करना चाहिए अपने हार्ट चक्रा पे, ठीक है। अपने चक्रास को बैलेंस करने के लिए मैं जो है ना ये ये ब्रेसलेट दे रही हूँ आपको, इसको मैं चार्ज करके दे रही हूँ। ये जो ब्रेसलेट है ना इसको मैं चार्ज करके दे रही हूँ, ठीक है। हार्ट चक्रा के लिए है ब्रेसलेट, आपके करियर के साथ साथ आपके हार्ट चक्रा पे भी ये वर्क करेगा। ग्रोथ का कार्ड है, क्रिएशन एंड अबंडेंस, ठीक है। तो यहाँ कार्ड की एनर्जी यही बता रही है कि आप दोनों के बीच, आप दोनों के रिलेशनशिप में मैंने फैमिली इश्यूज़ का बताया, ठीक है। फैमिली इश्यूज़ अगेन यहाँ पे दिख रहा है कि फैमिली इश्यूज़ हो रहे हैं, आपके पर्सन को आ, अपनी बातों में लेने की कोशिश कर रही है इनकी फैमिली बहुत ही ट्रिकी तरीके से, बहुत ही ज़्यादा, ठीक है। आपके पर्सन को एक आईना, झूठ का आईना दिखा करके, अपने मनगढ़ंत कहानियाँ बता करके और आपसे अलग करना, ठीक है। यहाँ पे इनका मुझे ये दिखता है जैसे कि आपसे अलग करना है, ठीक है। यहाँ पे आपसे अलग करना है इस पर्सन को। और यहाँ पे जो है ना आप लोगों की लाइफ में फ्यूचर में दिख रहा है कि ये सारी चीज़ें धीरे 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 करके जो है ना ख़त्म होंगी, ठीक है। आप चाहोगे कि जल्दी से ख़त्म हो जाए, जल्दी से क्लैरिटी आ जाए हम दोनों के रिलेशनशिप में, तो नहीं होगा। ये सारी धीरे धीरे करके जो है ना चीज़ें ख़त्म होंगी। यहाँ पे ग्रोथ का कार्ड है, यहाँ पे जो है क्रिएशन का कार्ड है, अबंडेंस का कार्ड है। तो यहाँ पे दिख रहा है कि आपका जो है, आपके पर्सन का जो है मुझे नज़र आ रहा है क्रिएशन का कार्ड। देखो क्रिएशन का कार्ड भी बता रहा है कि आप दोनों के बीच में जो है ना धीरे धीरे चीज़ें बनेंगी, ठीक है। आप दोनों एक पे धीरे धीरे करके वर्क करेंगे और धीरे धीरे आप दोनों का रिलेशनशिप वर्क करके यहाँ पे ग्रोथ में जाएगा, ठीक है। और ग्रोथ करके यहाँ पे यहाँ पे अबंडेंस यहाँ पे दिख रहा है। आपके पर्सन को पहले अपने रिलेशनशिप में इन्होंने बहुत कुछ पैसे खर्च किए हैं। मुझे लगता है कि रिलेशनशिप को सही करने के लिए ये पर्सन ने बहुत कुछ किया है, आपने भी बहुत कुछ किया है, बहुत पैसे खर्च किए हैं, बट यहाँ पे रिलेशनशिप सही नहीं हो पाया है। बट यहाँ पे दिख रहा है कि अब ये रिलेशनशिप बहुत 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 अच्छा हो जाएगा, ठीक है। सो आप पेशेंस रखिए, गॉड में बिलीव कीजिए और पॉजिटिव रहिए, ठीक है। और यही कहूँगी कि अगर आपको मेरा वीडियो ये पसंद आया है, मेरी रीडिंग पसंद आई है, तो चैनल को सब्सक्राइब ना करना भूलें। और आप लोग के इसी विश्वास, इसी भरोसे के साथ जो है हम ये वीडियो या ये रीडिंग करते हैं। सो मैं चाहूँगी कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। सो मिलते हैं अगली रीडिंग में। Bye bye.